दोस्तों स्वागत है आप सभी का आपके ही अपने YouTube channel Krishna fantasy में। एंड आज हम बात करेंगे women's world cup T twenty match के बारे में, जो कि यहाँ से खेला जाएगा South Africa women versus Scotland women के बीच। दोस्तों ये मैच आपके इन्वेस्टमेंट के लिए काफ़ी अच्छा होने वाला है, क्योंकि इस मैच में कुछ ऐसे ट्रंप प्लेयर होने वाले हैं जिनका सिलेक्शन जो है वो ना के बराबर है और वही प्लेयर आपको इस मैच में आसानी से विन करवा देंगे। कौन से वो प्लेयर होने वाले हैं, साथ ही साथ में कौन सा बैट्समैन का बैटिंग करेगा, कौन सा बॉलर का बॉलिंग करेगा, सारा मैं आपको इस वीडियो में डिटेल के साथ बताऊंगा, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। दोस्तों अगर बात करें हमारे टेलीग्राम चैनल के बारे में, हमारे टेलीग्राम चैनल का नाम है Krishna Fantasy, आप देख सकते हो। दोस्तों इस मैच की जो फाइनल टीम है वो आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी, तो आप टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिएगा। लिंक इस वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स और डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, तो जल्दी से आइए, लिंक पर क्लिक करिए और टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए। अगर मैं आपको रिसेंट मैचेस का रिजल्ट भी बताऊँ तो आप देख सकते हो लगातार हमने हर मैचेस में यहाँ पे क्लीन स्वीप ही करा है, इसलिए आपको बोल रहा हूँ टेलीग्राम से जुड़ना आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। दोस्तों अगर बात करें इस मैच के लिए हमारी टीम के बारे में, तो उससे पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट है यार, जो भी भाई नए हमारे यूट्यूब चैनल पे पहली बार आए तो यार यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। साथ ही साथ में अगर आपने इस वीडियो को अभी तक लाइक नहीं करा है तो इस वीडियो को लाइक भी ज़रूर कर दीजिएगा, क्योंकि यार एक वीडियो बनाने के लिए काफ़ी ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है। अगर आप इस वीडियो को लाइक करोगे, चैनल को सब्सक्राइब करोगे तो मुझे भी सपोर्ट मिलेगा, मोटिवेशन मिलेगा। उम्मीद करता हूँ अब तक आपने इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लिया होगा। बात करें हमारी टीम के बारे में, विकेट कीपर में सारा का सबसे पहले ऑप्शन है जो कि ओपन करते हुए नजर आएगी। हालांकि लास्ट मैच में दो रन पे वैसे ही आउट हो गई थी, उससे पहले 49 रन इन्होंने करे, 24 रन इन्होंने करे, 60 रन इन्होंने करे, तो फॉर्म अच्छी चल रही है, इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, इसलिए आप इनको लेके चल सकते हो। दोस्तों अगर ग्रैंड लीग वगैरह खेल रहे हो या तीन चार मेंबर की लीग खेल रहे हो तो एलिसा लिस्टर को जरूर ट्राई करिएगा, ये भी एक अच्छी प्लेयर है। नंबर चार पे बैटिंग करते हुए नजर आएगी। लास्ट में 26 रन करे, उससे पहले 11 पर आउट हो गई थी, फिर इन्होंने दो रन करे थे, बट आप इनको ट्राई कर सकते हो। बाकी जाफ्ता तो बहुत ही नीचे बैटिंग करती है, तो आप इनको ड्रॉप ही करके चल सकते हो। फिलहाल मैं सारा को अपनी टीम में लेके चल रहा हूँ। बैटिंग के बारे में बात करें, लॉरा वॉलवर्ड आपके लिए इंपॉर्टेंट ऑप्शन है। एक ऐसी प्लेयर है जो 10 में से 7 मैचेस में ऑलमोस्ट आपको हमेशा रन करके दे ही देगी। लास्ट मैच में भी 42 रन इन्होंने करे, उससे पहले 59 रन करे, फिर 29 रन इन्होंने करे, 33 रन इन्होंने करे, 45 रन करे, तो रीसेंट में लगातार अच्छा करते हुए आ रही है, इंपॉर्टेंट हो जाती है, आप इनको लेके चल सकते हो। पी चटर्जी के बारे में बात करें तो नंबर पाँच पे आपको बैटिंग करते हुए नजर आएगी। हालांकि लास्ट मैच में जीरो रन पे आउट हो गई थी, उससे पहले पाँच रन इन्होंने करे, फिर जीरो रन इन्होंने करे और दस रन करे। लास्ट पाँच में से तीन मैचेस में बॉलिंग करवाई और एक विकेट इन्होंने निकाला। अब ये कंफर्म नहीं है कि ये किस मैच में बॉलिंग करवाई और किस मैच में नहीं करवाए, इसलिए थोड़ी सी रिस्की प्लेयर है, बट अभी मैं इनको ड्रॉप करके चल रहा हूँ। लेकिन मुझे अगर अपडेट मिला कि ये बॉलिंग करवाएगी तो मैं इनको लेके चलने वाला हूँ, तो वो अपडेट आपको टेलीग्राम पे कर दूंगा, तो इसलिए टेलीग्राम पे जुड़ जाना, लिंक इस वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स और डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। बाकी टेजमिन ब्रिट्स आपके लिए एक और मस्त ऑप्शन है, ओपन करेगी, हार्ड हिटर बैट्समैन है। लास्ट रन में वैसे तेरह रन इन्होंने करे, उससे पहले 57 रन इन्होंने करे, फिर 22 रन इन्होंने करे, जीरो रन, फिर दो मैचेस में जीरो पे आउट हो गई थी। ये आप इनको समझ सकते हो, जैसे इंडिया वुमेन में शेफाली वर्मा है, वैसे ये भी अटैकिंग खेलती है, शेफाली वर्मा भी अटैकिंग खेलती है, आती है रन बनाने की कोशिश करेगी, लग गए तो अच्छी बात है, नहीं लगे तो जल्दी विकेट गंवा देगी, तो उस हिसाब से वैसे ये प्लेयर है, हार्ड हिटर, आप इनको लेके चल सकते हो। सामने स्कॉटलैंड वुमेन है तो थोड़ी सी टीम यहाँ पे स्कॉटलैंड वीक है, वैसे देखा जाए तो साउथ अफ्रीका वुमेन तो स्ट्रॉन्ग टीम है, तो अच्छा कर सकती है। एल जैक के बारे में बात करें, बैटिंग ऑर्डर इनका बहुत ही ज़्यादा अगर आप देखोगे दोस्तों थोड़ा नीचे ही नज़र आने वाला है, इसलिए आप चाहो तो इनको ट्राई करके चल सकते हो। मैं अभी तो इनको ड्रॉप करके चल रहा हूँ। बॉश के बारे में बात करिए, नंबर तीन आपको बैटिंग करते हुए नजर आएगी। लास्ट मिनट में वैसे अट्ठारह रन इन्होंने करे थे दोस्तों, उससे पहले तीन रन करे, फिर पाँच रन पे आउट हो गई थी, फोर्टी सिक्स रन इन्होंने करे। एक अच्छी ट्रम्प प्लेयर आपके लिए बन सकती है, तो फोकस कर सकते हो। दो मेरे अभी बैट्समैन रहेंगे, ऑलराउंडर में काफ़ी अच्छे अच्छे ऑप्शन है। यहाँ पे कैटरिन ब्रेस का आपके पास ऑप्शन है जो कि नंबर तीन पे बैटिंग करते हुए आपको नजर आएगी। लास्ट रन में ट्वेंटी फाइव रन करे, उससे पहले इलेवन करे, फिर जीरो रन इन्होंने करे, एटीन रन इन्होंने करे थे, थर्टी थ्री रन इन्होंने करे। लास्ट पाँच मैचेस के बारे में हम बात करें तो छः विकेट भी इन्होंने निकाले। मस्त ऑप्शन हो जाती है, आप लेके चल सकते हो। कैप के बारे में बात करें, वैसे कोई स्टेट्स वगैरह बताने की ज़रूरत नहीं है, मोस्ट इंपॉर्टेंट प्लेयर है इनकी टीम की दोस्तों। लास्ट रन में भी ट्वेंटी सिक्स रन करे, एक विकेट निकाला, उससे पहले बैटिंग तो खैर आई नहीं थी, लेकिन वहाँ पे भी दो विकेट इन्होंने निकाले थे। मस्त ऑप्शन है, आप इनको लेके चल सकते हो। दोस्तों सी ट्रॉन एक और मस्त ऑप्शन होने वाली है, नंबर पाँच पे बैटिंग करेगी प्लस बॉलिंग करेगी। अभी तक अगर आप देखोगे लास्ट रन में दो रन करे, उससे पहले चौबीस रन इन्होंने करे थे, फिर दो रन इन्होंने करे। लास्ट पाँच मैचेस में सिर्फ एक विकेट निकाल पाई है, लेकिन ये बैटिंग बॉलिंग दोनों करके देगी। और आज जो है स्कॉटलैंड थोड़ी सी यहाँ पे कमज़ोर टीम है, तो ये अच्छा कर सकती है, तो इसलिए मैं इनको लेके चल रहा हूँ। सुने लू एक और मस्त ऑप्शन होने वाली है, बैटिंग ऑर्डर नंबर छः सात, वैसे तो सात पे खेलते हुए नजर आने वाली है, वैसे नंबर छः पे भी आ सकती है। अब बॉलिंग का इनका कंफर्म नहीं रहता कि कितने ओवर करवाइए, एक ओवर भी करवा सकती है, चार ओवर भी करवा सकती है, हो सकता है एक भी ओवर नहीं करवाए। लास्ट वन में एक ओवर करवाया, विकेट नहीं निकाल पाई थी दोस्तों, बैटिंग से भी इतना कुछ खास फॉर्म नहीं रहा। अभी मैं ड्रॉप कर रहा हूँ, बट ग्रैंड लीग खेल रहे हो या स्मॉल लीग में भी रिस्क लेना चाहते हो तो अगर इनकी टीम पहले बैटिंग करती है तो ये ज़्यादा अच्छी ऑप्शन होने वाली है।
हॉर्ले के बारे में बात करें, ओपन करते हुए आपको नज़र आने वाली है। लास्ट मैच के बारे में बात करें, ग्यारह रन करे थे, उससे पहले भी आठ रन इन्होंने करे, बट वहाँ पे तीन विकेट इन्होंने निकाल लिए थे बॉलिंग से। वैसे रिसेंट में अगर आप देखोगे कुछ मैचेस लास्ट पाँच छः मैचेस में तो 48 भी करे, 43 रन भी करे, 71 भी करे, तो रन कर सकती है, इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाती है दोस्तों। यहाँ पे एंडी क्लार्क एक और मस्त ऑप्शन होने वाली है। बैटिंग ऑर्डर थोड़ा सा नीचे नज़र आ सकता है, लेकिन मेन चीज़ बॉलिंग इनकी वैसे अच्छी रहती है। लास्ट में एक विकेट निकाला, हालांकि रिसेंट के पांच मैचेस में सिर्फ एक ही विकेट निकाला है, बाकी ओवरऑल 58 मैचेस इन्होंने खेले जहां पे 43 विकेट इन्होंने निकाले। ठीक है, परफॉर्मेंस बैटिंग भी कर सकती है, इसलिए मैं लेके चल रहा हूँ। के फ्रासर के बारे में बात करें दोस्तों, यहाँ पे बैटिंग ऑर्डर थोड़ा आपको नीचे नज़र आ सकता है और बॉलिंग से अगर हम बात करें तो थोड़ी सी रिस्की प्लेयर बन जाती है, इसलिए मैं अभी इनको ड्रॉप करने का रिस्क लेके चल रहा हूँ, बाकी आप ट्राई करके चल सकते हो। यहाँ पे डिकरसन का आपके पास ऑप्शन है, बट कोई अता पता नहीं है बैटिंग बॉलिंग का, इसलिए मैं सिर्फ पांच ऑलराउंडर लेके चल रहा हूँ। बॉलिंग में आपके पास अच्छे ऑप्शन है, आज स्लेटर को आप ट्राई कर सकते हो। लास्ट वन में एक विकेट निकाली, डेथ में भी बॉलिंग करवाती है। रिसेंट के पाँच मैचेस में अभी तक वैसे तीन विकेट इन्होंने निकाले हैं। मकसूद इस मैच में ग्रैंड लीग वगैरह या फिर स्मॉल लीग में भी अच्छी ऑप्शन बन सकती है। लास्ट पांच मैचेस में तीन विकेट निकाले, बट यार अगर आप देखोगे ना इनका ओवरऑल रिकॉर्ड तो 55 मैचेस में 54 विकेट निकाले, ठीक रहा है परफॉर्मेंस। बाकी खाका का आपके पास ऑप्शन होने वाला है, अगर इनकी टीम पहले बॉलिंग करती है तो ज़रूर ही अच्छे ऑप्शन बन सकती है। हालांकि लास्ट पाँच मैचेस में पाँच विकेट इन्होंने निकाले, वो पाँच विकेट एक ही मैच में आए थे, अगर वो एक मैच हटा दोगे तो फिर विकेट लेस ही गई है ऑलमोस्ट मैचेस में। मलाबा स्पिन बॉलिंग करवाएगी। फर्स्ट मैच जो था उसमें ना के बराबर सिलेक्शन था, वहाँ पे हमने इनको रखा था दोस्तों और शानदार परफॉर्मेंस रहा था। उन इनकी वजह से हम वो मैच विन कर गए थे क्योंकि चार विकेट इन्होंने निकाल लिए थे। लास्ट पांच मैचेस में वैसे सात विकेट इन्होंने निकाले, बट इनको आप ट्राई कर सकते हो। ओबेल का आपके पास ऑप्शन होने वाला है। लास्ट मैच में भी दो विकेट इन्होंने निकाले थे दोस्तों और रिसेंट के पांच मैचेस देखोगे वहां पे आठ विकेट अभी तक निकाल चुके हैं, कंटिन्यू विकेट निकालते हुए आ रही है। डी कार्टर का आपके पास ऑप्शन होने वाला है दोस्तों। रिस्की प्लेयर बन जाती है, इसलिए मैं इनको सजेस्ट नहीं करूंगा। बाकी कोई खास ऑप्शन नहीं है, आप बेल को अपनी टीम में रख सकते हैं दोस्तों, खाका को रख सकते हैं, मलाबा को लेके चल सकते हैं। बाकी कैप्टन और वाइस कैप्टन के बारे में हम बात करें तो कैप को आप कर सकते हैं और यहाँ पे ब्रेस एक अच्छी ऑप्शन होने वाली है। इनके अलावा अगर आप किसी और के साथ जाना चाहते हैं तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा बैटिंग में वॉलवर्ड से अच्छा कोई नहीं होने वाला और बॉलिंग में मलाबा से अच्छा कोई नहीं होने वाला। फिलहाल ये हमारी टीम का प्रीव्यू, आप इस टीम के साथ कॉन्टेस्ट ज्वाइन कर लीजिए। फाइनल टीम टेलीग्राम पे मिल जाएगी, लिंक इस वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स और डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, ज्वाइन कर लीजिएगा दोस्तों। वीडियो अगर अच्छा लगता हो लाइक करना, यहाँ तक आ गए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लीजिएगा।